सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप ठीक होंगे। दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल GHAZIABAD BAJIGAR में। तो आज की वीडियो का टॉपिक दोस्तों आप थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको ब्रीडिंग टिप्स बताने वाला हूं दोस्तों, अंडे बच्चे कैसे कराएं। तो वीडियो में एंड तक बने रहना। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि चैनल पर हम कबूतरों से रिलेटेड ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डालते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको ब्रीडिंग के बेसिक five tips बताने वाला हूं, जो कि दोस्तों सबको जानना ज़रूरी है अगर वो कबूतरों की ब्रीडिंग कराते हैं। तो दोस्तों बेसिक टिप्स है, तो वीडियो में एंड तक बने रहना। आज की वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहला जो पॉइंट है, आपके पास एक हेल्दी जोड़ा होना चाहिए जिसमें दोस्तों नर और मादा दोनों ही ठीक हो, बिल्कुल दोस्तों हेल्दी हो, कोई छोटा बड़ा ना हो। यानी दोस्तों कुछ कबूतर छोटे रह जाते हैं तो उनका जोड़ तो लग जाता है, लेकिन अंडे भी धर देते हैं, लेकिन बच्चे नहीं पाल पाते। तो दोस्तों दोनों नर और मादा फिट होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो पहला पॉइंट तो दोस्तों ये हो गया। दूसरा पॉइंट दोस्तों, आपको ब्रीडिंग कराने के लिए एक केज चाहिए होगा, यानी दोस्तों पेटी या केज जिसमें नर और मादा रह सके और बच्चे पाल सके। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये पेटी रखी हुई है, इसमें दोस्तों सब अपने अपने खन्ने में अलग अलग खन्ने में हैं। तो आप ऐसी पेटी बना सकते हैं या फिर केज भी बना सकते हैं जिसमें दोस्तों कोई दूसरा कबूतर ना जा पाए। जैसा कि आप देख रहे हैं हमने पेटी लगा रखी है, तो पेटी को हमने बंद कर रखा है दोस्तों, इसमें कोई दूसरा कबूतर नहीं जा पाएगा और ना ही अंडे तोड़ पाएगा। तो ये देखिए आप, हमने ये जोड़ा लगाया है, तो नया लगाया है दोस्तों। तो अब इसने एक अंडा रख दिया है आज, और इस मादे ने दोस्तों कल रखा था एक अंडा। तो ये देखिए दोस्तों हमारी भी ब्रीडिंग शुरू हो गई है। हमने भी दोस्तों अभी नए नए जोड़े बनाए हैं सारे ये। तो दोस्तों तीसरा जो पॉइंट है, आपके जो दोस्तों कबूतरों का जो ब्रीडिंग बॉक्स है उसमें एक नेस्ट बाउल होना चाहिए। आपको दोस्तों स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ऐसा नेस्ट बाउल होना चाहिए। या फिर दोस्तों अगर कबूतर खुद घोंसला बना लेते हैं तो आपको कुछ रखने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद ही बच्चे पाल देंगे और खुद ही अच्छे से अंडे सेक देंगे। दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि मेरे पेटियों में भी दोस्तों नेस्ट बाउल नहीं है। तो दोस्तों मैं मेरे कबूतर ने अभी नए नए अंडे रखे हैं, तो अभी मैं नेस्ट बाउल बनाऊंगा तो आपको वीडियो बना के ज़रूर दिखाऊंगा कि नेस्ट बाउल कैसे बनाते हैं। दोस्तों नेचुरल तरीका है, बिल्कुल बहुत ही आसान, तो मैं आपको बना के दिखाऊंगा हो सके तो अगली वीडियो में।
तो तीसरी टिप तो ये हो गई दोस्तों, पेटी में नेस्ट होना चाहिए। अब जो दोस्तों चौथी टिप है, चौथी टिप में दोस्तों जो कबूतर है, कबूतरों के आप पर काट के ब्रीडिंग कराएं। अगर दोस्तों आप पर नहीं काटेंगे और छत पे ही अगर ब्रीडिंग करा रहे हैं तो दोस्तों ये इधर उधर उड़ते रहेंगे, मस्ती मारेंगे और बच्चों की भराई ढंग से नहीं करेंगे। अगर दोस्तों आप कैच रखेंगे तो ये सीधा दाना खा के अपने बच्चों को खिलाएंगे, फिर खुद खाएंगे। तो दोस्तों सबसे अच्छी ब्रीडिंग होती है कबूतर को कैच करा के। या फिर अगर आप परिंद रखना चाहते हैं तो आप जाल के अंदर करा सकते हैं, जो बड़ा सा जाल बना सकते हैं आप, या फिर किसी कमरे में जहाँ ज़्यादा जगह हो वहाँ पर भी करा सकते हैं। और दोस्तों पांचवी टिप जो है अपनी, पांचवी टिप दोस्तों ये है कि आप जोड़े वाले कबूतर दो टाइम खोलें, ताकि दोस्तों वो ज़्यादा भूख ना माने, अपने बच्चों को भी ढंग से भराई कर सके। क्योंकि दोस्तों अगर जोड़े वाले कबूतर भूखे रहेंगे तो वो सिर्फ दाना देखेंगे, मस्ती नहीं करेंगे और ना ही अंडे रखेंगे। इसलिए दोस्तों जोड़े वाले कबूतरों को दो टाइम खोला जाता है, एक बार सुबह एक बार शाम को, ताकि दोस्तों उनका पेट भरा रहे और वो कबूतर मस्ती में भी रहे, मैटिंग भी करते रहे और दोस्तों बच्चों की भराई भी करते रहे। तो ब्रीडिंग कराने के दोस्तों पांच बेसिक टिप्स बताए आज की वीडियो में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि चैनल पर हम कबूतरों से related interesting and informative videos डालते रहते हैं। फिर मिलेंगे दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।